नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे फार्म ट्रैक में आने वाले फ्लीट गार्ड कंपनी के SUPER AIR FILTER के बारे में। अभी इसको SUPER AIR FILTER क्यों बोला जाता है? अभी इसको नॉर्मल जो कंडीशन जो होती है जहाँ पे TRACTOR चलते हैं, ढाई सौ घंटे तक इसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको इसलिए इसको बोला जाता है SUPER AIR FILTER. अभी आप जब फील्ड में काम करते हैं तो बहुत जगह क्या है, बहुत ज़्यादा डस्टी एरिया होता है जहाँ भारी कण भी होते हैं वायु के अंदर। तो अभी इसके नीचे आप देख सकते हैं ये वाला एक पीस लगा हुआ है, इसको बोलते हैं साइक्लोनिक air filter या प्री एयर क्लीनर भी इसको बोला जाता है। जब इसके अंदर हवा अंदर जाती है तो यहाँ पे एक स्टेशनरी फ़ैन लगा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जाली टाइप के लगे हुए हैं, स्टेशनरी फ़ैन है अंदर। ये वाला फ़ैन जो घूमता नहीं है, तो हवा जब स्पीड से अंदर जाती है तो ये स्टेशनरी है तो हवा अंदर जाते टाइम ऐसे घूम के जाती है। तो ये नीचे वाला पाइप जो आप देख रहे हैं, इस वाले पाइप में भारी कण पहले यहीं पे अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक रबड़ का टुकड़ा लगा हुआ है, इसको आप ऐसे करके भारी कण को यहीं निकाल सकते हैं, तो ये यहाँ पे ड्रेन हो जाएगा, तो भारी कण आपके आगे जाएंगे ही नहीं। अब दूसरी खासियत, अगर मेरा air filter चौक हो जाता है तो आपको बार-बार इसको खोल के देखने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए इसमें दो चेक पॉइंट दिए जाते हैं। वो दो चेक पॉइंट कौन-कौन से हैं आप इधर आके देख सकते हैं। इसको बोला जाता है चौक सेंसर, ये आप देख सकते हैं, इसको चौक सेंसर बोला जाता है। जब आपका air filter अगर चौक हो जाता है तो इसमें आप अंदर देख सकते हैं रेड कलर का रिंग दिख रहा है आपको अंदर की साइड, वो रेड कलर रिंग जो है बाहर आ जाएगा, यहाँ येलो कलर के पास आ जाएगा। तो इसका मतलब आपका air filter चौक हो गया है, तो आपको इसको साफ़ करना है। लेकिन साफ़ करने के बाद इसमें एक यहाँ रीसेट बटन है, इसको प्रेस ज़रूर करना है ताकि आपका रेड कलर का रिंग जो है वापस आ जाए। तो ये हमेशा ध्यान रखना है, तब यहाँ से रेड रिंग आ जाए तो आपको साफ़ करना है फ़िल्टर को, बार बार देखने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, आपके क्लस्टर मीटर में भी एक बहुत अच्छी लाइट, लाइट जलती है, जिससे आपको पता लग जाता है कि मेरा air filter को मुझे साफ़ करने की ज़रूरत है। अभी इसकी एक बहुत अच्छी खासियत है एक और, जैसे वेट टाइप जो air filter आते हैं वो क्या है, जो हवा के अंदर जो दूषित कण होते हैं, डस्ट पार्टिकल जो होते हैं, उनको सात से आठ माइक्रोन तक ही साफ़ कर सकता है। लेकिन ये air filter आपके हवा के अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल होते हैं, गंध जो होती है, उसको तीन से चार माइक्रोन तक साफ़ करके शुद्ध हवा अंदर TRACTOR के अंदर भेजता है। तो शुद्ध हवा अंदर जाएगी तो डीजल का मिक्सचर बहुत अच्छा होगा, जिससे इंजन बहुत अच्छी पावर बनाएगा। तो इसका बहुत अच्छा फ़ायदा है। और आप दूसरा आप देख सकते हो साइज़ कितना बड़ा है इसका, बड़ा साइज़ है तो ज़्यादा हवा अंदर जाएगी, ज़्यादा हवा और शुद्ध हवा अंदर जाएगी तो TRACTOR की लाइफ अच्छी रहेगी और TRACTOR बहुत अच्छी पावर बनाएगा। तो इससे आपके इंजन की सेफ्टी भी है। तो ये बहुत अच्छा SUPER AIR FILTER है। Thank you.